ये आकाशवाणी है। अब आप कनक लता से समाचार सुनिए। महिलाओं के प्रति यौन हिंसा से निपटने का अध्यादेश लागू हो गया है। इसमें यौन हिंसा से पीड़िता की मृत्यु होने पर मृत्युदंड का प्रावधान है। गृह मंत्रालय के प्रवक्ता ने बताया कि फौजदारी कानूनों में संशोधन से संबंधित इस अध्यादेश को कल राष्ट्रपति ने मंजूरी दी। महिलाओं के प्रति यौन हिंसा के मामले में पीड़िता की मृत्यु या स्थायी रूप से मरणासन्न होने की स्थिति में मृत्युदंड और दुष्कर्म मामले में बीस वर्ष तक के कारावास का प्रावधान किया गया है। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने इस अध्यादेश में न्यायमूर्ति जे एस वर्मा समिति के अधिकतर सिफारिशों को शामिल किया है। महिलाओं का पीछा करने, निर्वस्त्र करने और अश्लील तरीके से देखने जैसे कृत्यों को अपराध की श्रेणी में माना गया है और इसके लिए कड़ा दंड दिया जाएगा। यौन हिंसा की परिभाषा भी व्यापक बनाई गई है। अध्यादेश में बलात्कार की जगह यौन हिंसा शब्द का इस्तेमाल किया गया है, जिससे महिलाओं के प्रति सभी तरह के यौन अपराधों को इसमें शामिल किया जा सके। केंद्रीय वित्त मंत्री पी चिदम्बरम ने कहा है कि सरकार इस साल के अंत तक देश के 700 से ज्यादा जिलों में नकद अंतरण योजना का विस्तार करने के प्रति वचनबद्ध है। वर्तमान वित्त वर्ष में ये योजना इक्यावन जिलों में लागू की जा रही है। रोजगार गारंटी कार्यक्रम के तहत 100 दिन का पारिश्रमिक, वृद्धावस्था पेंशन और चिकित्सा बीमा की राशि योजना के लाभार्थियों के बैंक खातों में सीधे जाएगी। नकद अंतरण योजना को सही ठहराते हुए श्री चिदम्बरम ने कहा कि इससे बिचौलियों और हेराफेरी की गुंजाइश खत्म हो जाती है और धनराशि सीधे लाभार्थी के खाते में जाती है। वित्त मंत्री कल तमिलनाडु में शिवगंगा के निकट पट्टुकुडीपट्टी में विजया बैंक की एक हजार तीन सौ चौंतीसवीं शाखा के उद्घाटन के अवसर पर बोल रहे थे। कर्नाटक विधानसभा का बजट सत्र आज से शुरू हो रहा है। राज्यपाल हंसराज भारद्वाज आज विधानमंडल की संयुक्त बैठक को संबोधित करेंगे। इस सत्र में जगदीश शेट्टर सरकार के स्थायित्व पर अनिश्चय के बादल मंडरा रहे हैं। पिछले सप्ताह दो मंत्रियों सहित येडियूरप्पा के वफादार बारह भाजपा विधायकों के इस्तीफे के बाद राज्य सरकार को केवल मामूली बहुमत ही हासिल है। श्री येडियूरप्पा के वफादार दो और विधायकों ने अपना इस्तीफा विधानसभा अध्यक्ष के जी बोपैया को सौंप दिया है, लेकिन उसे अभी तक स्वीकार नहीं किया गया है। 211 सदस्यों वाली वर्तमान विधानसभा में शेट्टर सरकार को विधानसभा अध्यक्ष सहित सब अभी 108 सदस्यों का समर्थन है। लंबित पड़े दो त्यागपत्रों के स्वीकार होने के बाद ये संख्या 106 हो जाएगी, जो बहुमत के लिए मात्र आवश्यक संख्या है। सरकार ने इलाहाबाद में महाकुंभ के अवसर पर श्रद्धालुओं को रियायती दर पर रसोई गैस सिलेंडर मुहैया कराने का फैसला किया है। ये तत्काल प्रभाव से लागू हो गया है। इस फैसले से श्रद्धालुओं को पाँच सौ रुपये का फायदा होगा। हमारे संवाददाता ने खबर दी है कि दो दिन पहले पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस राज्य मंत्री पनाबाका लक्ष्मी मेला क्षेत्र में रसोई गैस सिलेंडर वितरण के प्रबंध की समीक्षा के लिए कुंभ मेले में आई थीं। उस दौरान श्रद्धालुओं ने रियायती दर पर रसोई गैस सिलेंडरों की मांग की थी। राज्य सरकार ने भी मेले में आए श्रद्धालुओं के लिए रियायती दर पर गैस सिलेंडर देने का प्रस्ताव किया था, जिसे केंद्र सरकार ने स्वीकार कर लिया। दिल्ली विश्व पुस्तक मेला आज से शुरू हो रहा है। मेला 10 फरवरी तक चलेगा, जिसे नेशनल बुक ट्रस्ट आयोजित कर रहा है। इस बार पुस्तक मेले की थीम है देशज अभिव्यक्तियां, भारतीय परिकल्पना में लोक और जनजातीय साहित्य। पुस्तक मेले में भारत सहित तेईस देशों के 1100 से अधिक प्रकाशक भाग ले रहे हैं। इस मेले में सरकार की विशेष भागीदारी है और इसमें ई बुक्स पर विशेष रूप से ध्यान केंद्रित किया गया है। युवा वर्ग और बच्चों के लिए विशेष मंडप बनाया गया है। आज विश्व कैंसर दिवस है। कैंसर की रोकथाम, उसकी पहचान और इलाज को बढ़ावा देने के लिए हर वर्ष ये दिन मनाया जाता है। इस वर्ष का विषय है कैंसर, क्या आप जानते हैं? इसके अंतर्गत कैंसर से संबंधित भ्रांतियां दूर की जाएंगी और निदान तथा पहचान से जुड़ी जानकारी से लोगों को जागरूक किया जाएगा। जम्मू कश्मीर में जम्मू श्रीनगर राष्ट्रीय राजमार्ग पर जवाहर सुरंग के दोनों ओर आज सुबह हिमपात के कारण रास्ता रोक दिया गया है। कई स्थानों पर यात्री और वाहन फंसे हुए हैं। इसके साथ ही ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ।